पहाड़ी इलाकों सहित देश के कई राज्यों में बढ़ती ठंड ने लोगों को काफी परेशान कर रखा है। राजधानी दिल्ली में भी मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। वहीं उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल के कई इलाकों में पिछले कई दिनों से लगातार बर्फबारी हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी भारत में एक्टिव हुए पश्चिमी विक्षोभ के कारण पंजाब और दिल्ली में लगातार बारिश दर्ज की जा रही है, जबकि इस विक्षोभ के कारण ही जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश और बर्फबारी का दौर जारी है। I am D के अनुसार राजधानी दिल्ली में आज भी बारिश होने की संभावना है, जबकि पहाड़ी इलाकों में तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है। बता दें कि दिल्ली में पिछले दो दिनों से रुक रुक कर बारिश हो रही है। वहीं मौसम विभाग की माने तो बारिश के कारण दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान में आने वाले तीन से चार दिन ठिठुरन भरे होंगे। दरअसल मौसम विभाग ने कहा है कि इन राज्यों में तीन से चार दिनों में शीतलहर चलने की संभावना है, जिससे ठंड बढ़ सकती है। बीते शनिवार दिल्ली में लगातार बारिश हुई, जो कि I am D के अनुसार पिछले बाईस सालों में जनवरी के लिए शहर की सबसे ज्यादा बारिश रही थी। इस बीच बिहार में भी तेज हवाओं और रुक रुक कर हो रही बारिश ने मौसम में ठंड और ज्यादा बढ़ा दी है। I am D ने कहा है कि बिहार के कई इलाकों में आज सुबह कोहरा छाया रहेगा। वहीं आने वाले दो दिनों में बिहार में तेज बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश में भी आने वाले दो तीन दिनों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने बताया है कि यहां ग्यारह जनवरी तक कई इलाकों में बारिश देखने को मिल सकती है। इसके साथ ठंड बढ़ने की भी संभावना व्यक्त की गई है। Bureau report, Market Times T V. सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।